दोस्तों, ये है 2022 new Yamaha FZS FI V3 का डीलक्स वेरिएंट। अब नए मेटल कंपनी ने इसमें तीन नए update किए हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। डीलक्स वेरिएंट में तीन कलर का ऑप्शन है, जिसमें रेड, ब्लैक और ग्रे कलर है। इसकी एक्स शोरूम कीमत है एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये। तो सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करते हैं तो इसके फ्रंट में आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट और यहाँ पर यामा का लोगो, और सबसे पहले हम इसकी की को ऑन कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको हेलोजन टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। इसमें आपको वही पुराने लुक में स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प का सेटअप मिल जाता है और नीचे आपको हेलोजन का बल्ब मिलता है। तो सबसे पहले मैं इस गाड़ी का सेल्फ दबा देता हूँ तो यहाँ से इसका जो इंजन स्टार्ट हो चुका है और यहाँ से आप इसकी लो बीम और हाई बीम की रोशनी को देख सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी अच्छा लुक मिलता है जब ये बाइक नाइट में चलती है तो। और इसका जो फ्रंट लुक है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी है। इसके फ्रंट के फेंडर के ऊपर आपको कोई भी कलर कोटिंग नहीं मिलती है। इसकी डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी है, जिसके साइड में आपको एबीएस का स्टिकर, यामा का स्टिकर और इसमें आपको न्यू डिजाइन के साथ ब्लू कलर के अब इस बाइक में आपको एलॉय व्हील मिल जाते हैं। दो सौ बयासी एम एम डायमीटर की डिस्क मिलती है, जैसा कि इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। हंड्रेड बाई एट्टी सेक्शन के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, 17 इंचेस के एलॉय व्हील और टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं। कंपनी ने इस बाइक में तीन सबसे बड़े बदलाव किए हैं। पहला, इस बाइक में आपको ब्लू कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं। दूसरा, इस बाइक में आपको एक ग्रे कलर मिलता है जो कि न्यू थ्री डी एम्बलेम और न्यू स्टिकर के साथ है। ये इसका ब्लैक कलर है जो कि गोल्डन कलर के एलॉय व्हील के साथ दिया गया है। और इसके फ्यूल टैंक के काउल के दोनों साइड में आपको एयर वेंट के साथ साथ क्रोम के ट्रीटमेंट भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की स्ट्रिप और FZS का थ्री डी में लोगो और वर्जन 3.0 का यहाँ पर आपको स्टिकर देखने को मिल जाता है नए लुक के साथ। यहाँ पर आपको यामा की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसके फ्यूल टैंक के मिडिल साइड में यहाँ पर आपको मैट फिनिश मिल जाती है जो कि विदाउट कलर कोटिंग के। यहाँ पर आपको ब्लू कोर का स्टिकर और 13 लीटर की यहाँ पर आपको इस बाइक में फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। ऊपर आपको फाइबर बॉडी मिलती है दोनों ही साइड में। इसके मीटर कंसोल के update के बारे में बात करें तो इसमें आपको वही पुराना वाला डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया गया है। इसमें कोई भी नया update नहीं किया गया है। चारों तरफ इंडिकेशन की वार्निंग, यहाँ पर आपको फ्यूल गेज, आरपीएम मीटर और ट्रिप मीटर यहाँ पर आपको डिजिटल में मिलता है विद स्मार्ट कनेक्टिविटी के साथ। यहाँ पर आपको साइड व्यू मिरर और यहाँ पर आपको लो बीम, हाई बीम के साथ साथ यहाँ पर आपको पासिंग स्विच भी एक ही स्विच में मिल जाता है, इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच भी। इसके साथ ही इसके दूसरी साइड में देखते हैं तो यहाँ पर आपको रेड कलर का इंजन किल का स्विच और नीचे सेल्फ स्टार्ट का स्विच दिया गया है। इसकी सीट कंफर्ट की बात करें तो इस बाइक में आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी में सीट मिल जाती है जो कि पहले से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। 790 एम एम, सात सौ नब्बे एम एम की इस बाइक में आपको सीट हाइट मिलती है। इस बाइक की जो साइड बॉडी पैनल है यहाँ पर आपको एयर वेंट दिया गया है। इसके ऊपर आपको थोड़ी सी कलर कोटिंग मिल जाती है ग्रे कलर के साथ। और इस बाइक में आपको ओनली सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का लीवर नहीं दिया गया है। यहाँ पर आपको engine oil filter, engine oil का कैप और एक सौ पैंसठ एम एम की इस बाइक में आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। इंजन की बात करें तो 149 सीसी का air cooled four stroke two valve S O S C B S six engine दिया है, जो 12.4 पी एस की पावर देता है 7250 आरपीएम पर और 13.3 एन एम का टॉर्क जनरेट करता है 5500 आरपीएम पर। ये bike 5 speed manual gear box के साथ आती है। इसके एग्जॉस्ट के ऊपर एक सिल्वर कलर की और एक मैट ब्लैक कलर की दो फाइबर की प्लेट लगाई गई है, जो कि बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी हैवी है। यहाँ पर आपको प्लियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और 7 स्टेप एडजस्टेबल मोनोक्रॉस टाइप के पीछे आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं और वन फोर्टी बाई सिक्सटी सेक्शन के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं 17 इंच के ब्लू कलर के एलॉय व्हील के साथ और 240 एम एम की रियर में आपको डिस्क मिल जाती है। और पीछे वाला जो टायर है वो यहाँ पर आपको काफ़ी चौड़ा मिलता है, जिसके पीछे की साइड में एक टायर हगर भी लगाया गया है, जिससे इस बाइक को गंदा होने से बचाया जा सके। इसके पीछे की साइड से आप देख सकते हैं इसका जो पीछे का लुक है वो अब कम्प्लीटली कंपनी ने चेंज कर दिया है। यहाँ पर आपको नए लुक के साथ ग्रैब हैंडल और इसका जो सबसे बड़ा अपडेट है इसकी टेल लाइट में आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको न्यू डिजाइन के साथ एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, हेलोजन इंडिकेटर। पहले इस बाइक में आपको हेलोजन टेल लाइट मिलती थी जो कि नॉर्मल बल्ब के साथ आती थी। अब इस बाइक का जो लुक है वो पहले से ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी और एग्रेसिव हो गया है। अब आप इस बाइक को दूसरी साइड प्रोफाइल से देख पा रहे हैं तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड एक ब्लैक कलर का side guard, open chain set cover. Mileage की बात करें तो इस बाइक में आपको 40 से 45 किलोमीटर प्रति लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है अगर आप इस बाइक को इकोनॉमी जोन में चलाते हैं 50 से 60 की स्पीड में। और यहाँ पर आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है और यहाँ पर इसकी साइड स्टैंड के ऊपर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर मिलता है जो कि गियर की पोजीशन में ही काम करता है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन के और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को चेकआउट करा देता हूं। तो यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को सुन सकते हैं और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अब बात करें इसके प्राइस की तो Yamaha FZS FI V3 deluxe variant की एक्स शोरूम कीमत है एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख चालीस हज़ार चार सौ बीस रुपये। अगर आप इसमें तीनों कलर में से कोई भी कलर लेते हैं तो तीनों ही कलर की ऑन रोड कीमत है वो सेम रखी गई है। यहाँ से आप इसके ब्लैक और गोल्डन कलर के कलर ऑप्शन को देख सकते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव और काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लग रहा है देखने में। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करें और अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा।